ओके तो यह वीडियो तो होने वाली बहुत ही सिंपल लेकिन काम की अब देखो मैं जो भी वीडियो बनाता हूं या कोई भी और वीडियो बनाते हैं वह लोग सब बोलते हैं सा वारंटी रेजिस्ट्रेशन कर लेना अब क्या है कि अगर आप ऑफ-लाइं स्टोर से खरीद जो आजकल ऑनलाइन प्रोडक्स आने लगें इन सब में जैसा इस वाच का भी दिखाऊं तो इस तरह के QR कोड आने लग गए ठीक है रिव्यू देने के लिए भी वारंटी रेजिस्ट्रेशन के लिए भी तो इसकी तो वारंटी रेजिस्ट्रेशन का यह नहीं लेकिन मीव इसलिए आप भी कर लिया करो अब देखो इसके लिए आपको क्या चाहिए सिंपल है कि एक यह काड चाहिए जिसमें QR कोड का स्कैन हो ठीक है दूसरा एक आपको इसका बिल की फोटो चाहिए अगर बिल की फोटो आपने फेक भी हटा दी कुछ भी कर दी तो भी टेंशन नह आप जालो jpg में या png format में अपलोड करनी होगी pdf में नहीं कर सकते से वह pdf में डाउनलोड हो जाती है तो आप उसको डाउनलोड करके उसका screenshot लेदेना screenshot लोगे तो डॉट png हो जाएगी और फिर png to jpg converter तो मिली जाता है वैसे tension की कोई बात नहीं है most of the cases में आपका screenshot से का काम चल जाएगा या direct pdf से भी काम चल जाएगा ठीक है और तीसरी चीज़ जो चाहिए वह smartphone में QR code scanner होना चाहिए किसी-किसी smartphone में camera में inbuilt होता है किसी-किसी में नहीं होता तो या तो आप 2-3 MB की होते हैं apps वह download कर लो एक बार scan करना warranty registration के लिए फिर uninstall कर देना समझ रहों कोई है आप वहां से directly scan कर सकते हैं 99% cases में जैसे 90% किसी-किसी case में क्या होता है कि वह QR code scan को website पे ले जाते हैं लेकिन 90% case में QR code scan को एक WhatsApp chat में open करते हैं जहां पर automatic warranty registration चल रही होती है तो अगर आपके पास QR code scanner नहीं भी है तो इस तरह कोई नंबर मेंशन होगा कहीं उस पर आप डाइरेक्टली चाइट स्टार्ट करके भी वहां पर warranty registration कर सकते हो लेकिन स्कैन वाला मेथर देख लेंगे डाइरेक्ट वाला तो आपको मालूम है यह नंबर को सेव कर लेना इसे चाइट स्टार्ट करना और हो जाएगा ठीक है तो यहां पे हम लोग QR code scanner on करेंगे फोन में सहूलियत के लिए आप देख लेना कि आपने जो डाउमलोड की हुई है वो कहां पर है जैसे अब देख लो भाई मैंने कहां सेव कर दी एक सेकंड हाँ ठीक है तो यह है मीवी फोट का बिल ठीक है मैंने PDF ही रखा हुआ है देखते हैं अगर उसको स्क्रीनशॉट चाहिए होगा तो हम लोग स्क्रीनशॉट भी ले लेंगे इसका ठीक है स्क्रीनशॉट भी ले लिया मैंने तो वो भी टेंशन खतम चलो तो स्कैनर ओपन करेते हैं यह QR कोड है यह क्या मेंसेज आते रहते हैं यहां पर ऐसा QR कोड स्कैन किया ठीक है यहां पर देखो ऐसा को ऐसा आजाएगा वाट्साइप अकाउंट फाउंड और यह नंबर कंटिन्यू टू चैट यह चैट आएगा यहां पर आपको सेंड फोटो आफ यूर इन्वाइस तो फोटो ही मांग रहा है तो मैंने स्क्रींशॉट लेकर जो रखा हुआ था इसको मैंसे सेंड कर दूंगा यह सेंड हो गया क्या है कि आज ही मेंसे जाने है सारे क्या तो अभी रख तो कोई रिप्लाई नहीं आया है कि देखते हैं इस पर जो बोला हुआ था वो तो स्टेप्स फॉलो हो गया है कि देखो यह रिप्लाई आगया 1037 में तुरंथी एक मिनट भी नहीं लगे आपने देखा वीडियो में थांक्यू पर शेरिंग यूर और डीजिए तो इंगी पूर पॉइंटी रेइस्टर सक् इस इस एन ऑटोमेटेड वारंटी रेइस्टर सिस्टम विच एनोट अंसर प्रोडॉक्ट अब इससे कोई कोई पूच्छन नहीं पूच सकते सपोर्ट अडरेट मीवी डॉट इन पर जाना होगा लेकिन वारंटी आपकी रेइस्टर हो गई है तो एक मिनट का भी काम नही झाओ